दोस्तों, नया साल आपको बहुत बहुत मुबारक हो। 2021 में आपका अच्छे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन हो, ताकि आप अच्छे डॉक्टर बन के देश की सेवा कर सकें। मैं ईश्वर से यही कामना करता हूँ। अभी जेईई मेन की exam date अनाउंस हो चुकी है, सीबीएसई बोर्ड की टेंथ और ट्वेल्थ की exam date भी अनाउंस हो चुकी है। हमारे दिमाग में यही क्वेश्चन बार बार आ रहा है कि neet 21 का एग्जाम कब तक होगा। तो दोस्तों, चार मई से लेके 10 जून तक ये बोर्ड की एग्जाम्स हैं। तो मैं आशा करता हूं कि ये एग्जाम ज्यादा लेट नहीं होगा। neet 21 का एग्जाम मई लास्ट वीक या जून फर्स्ट वीक में हो सकता है या जून फिफ्टीन तक हो सकता है, इसमें ज्यादा डिले नहीं होगा। तो आपको तकरीबन ये एक महीने का समय मिल सकता है, तो आप इसमें आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं। आप 31 मई 2021 तक का टारगेट लेकर चलें। हो सकता है ये एग्जाम आपके जून फर्स्ट वीक में या फिफ्टींथ जून तक हो, लेकिन इसमें आपको ज्यादा लेट एग्जाम नहीं होगा, ये हमें पूरी पूरी आशा है। अभी कुछ दिन पहले दैनिक भास्कर का भी एक न्यूज आर्टिकल आया था, उसमें यही कहा गया था कि एमएचआरडी ने बताया है कि ये जो एप्लीकेशन फॉर्म है neet 21 के, ये एप्लीकेशन फॉर्म मार्च में स्टार्ट हो जाएंगे, अप्रैल में इसका करेक्शन होगा और मई तक एडमिट कार्ड आ जाएंगे। तो हम आशा करते हैं कि ये जून मिड तक ये एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा neet 21 का। लेकिन आप टारगेट लेके चलें कि आपका थर्टी फर्स्ट मई तक syllabus कंप्लीट हो जाए। ये ज्यादा डिले नहीं हो रहा है, इसमें ज्यादा से ज्यादा 15-20 दिन या एक महीने का डिले हो सकता है, इससे ज्यादा नीट की एग्जाम में डिले नहीं होगा, क्योंकि मई में ही जेईई मेन की एग्जाम कंप्लीट हो रही है। तो हम आशा कर रहे हैं कि ये जून तक एग्जाम, मिड जून तक, 15 जून से पहले पहले ही neet 21 का एग्जाम होने की पूरी पूरी संभावना है। ये तो एक ट्रेंड बन गया है। अभी एजुकेशन मिनिस्टर आएगा, जैसे उसने जेईई मेन की घोषणा की थी, बोर्ड की घोषणा की है, इसी प्रकार एक दिन नीट की घोषणा भी कर देंगे। ये ये अपने इस प्रकार की घोषणाएं कर रहे हैं ताकि लोग इनको जाने। वैसे क्या पता लगता है कि कौन एजुकेशन मिनिस्टर है। ये exam date का अनाउंस करना ही अभी एजुकेशन मिनिस्टर का एक काम रह गया है। तो आप इनसे ज्यादा आशा न करें, आप अपने स्टडी को बरकरार रखें। स्टडी में आप यही ध्यान रखें कि आपको मई तक syllabus कंप्लीट हो जाए। तो मैं आशा करता हूं कि आप अच्छी स्टडी करेंगे, अच्छी तैयारी करेंगे, टेन टू ट्वेल्व आवर्स या टेन टू फोर्टीन आवर्स की स्टडी करेंगे तो आपका अवश्य ही सिलेक्शन होगा 2021 में, मैं ये आशा करता हूं। अगर इसके बारे में कोई नई अपडेट मिलेगी, नई कोई जानकारी मिलेगी, तब मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra फिर से आपको नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।